तो हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल है आप लोगों के? तो स्वागत करता हूँ आप लोग का अपने और एक नई वीडियो पे और अपने चैनल पे। तो आज से पहले कुछ टाइम था जब इस गाड़ी को जो है ना मैंने अपनी अल्ट्रोस को जो है शादी में ले गया था। बोलने का मतलब ये है कि दूल्हे के लिए ये गाड़ी सजाई थी मैंने। तो उस वक्त जो है ना एक वीडियो बनाया था मैंने कि इस गाड़ी में जो है ना डेकोरेशन मतलब इसी गाड़ी के लिए नहीं है, स्पेशली जितनी भी गाड़ियाँ हैं, जो भी बंदे जो है अपने गाड़ी को decorate करते हैं ना, उन लोगों के लिए जो है ना ये वीडियो आज मैं बनाने वाला हूँ कि भाई वो अपनी गाड़ी के साथ मतलब किस तरीके से जो है उसको decorate करना है और मतलब क्या क्या डेकोरेशन करनी है ताकि आप लोग को जो है कल को जो है कोई ज़्यादा परेशानी ना आए। तो उस वक्त मैंने एक वीडियो बनाया था कि भाई इस गाड़ी को जो है decorate मैंने किया, उसके बाद जो है ना इसमें से जो है आधे से ज़्यादा जो है ना tape के निशान जो है ना आज तक भी वो नहीं निकले। इस बोलने का मतलब मेरा ये है, मतलब वो निकल जाते बड़ी आसानी से, पर मैंने जो है ना आज भी उस tape के दाग को जो है ना रखा हुआ है क्योंकि जो है टाइम नहीं मिलता है बिल्कुल भी कि भाई गाड़ी को इतनी घिसाई करनी पड़ जाए। तो उस वक्त मैंने वीडियो बनाया था कि tape के दाग को मतलब कैसे निकालना है और कई भाइयों ने जो है मुझे कमेंट भी किया था कि भाई ये यूज़ करना है, वो यूज़ करना है, तो tape के दाग जो है बड़े आसानी से निकल जाएंगे। तो सबसे पहले तो मैं एक बात बता दूं आप लोगों को कि गाड़ी को जो है ना decorate करना तो अच्छी बात है, गाड़ी अच्छी भी लगती है, पर वो जो है ना वो कुछ घंटों की चांदनी होती है, उसके बाद जो है अपनी गाड़ी की जो है ना अच्छे तरीके से जो है ना बैंड बज जाती है, जो कि बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। तो इस गाड़ी को मैंने decorate kiya था, अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी तो मैं ऊपर आई बटन में दे दूँगा, तो वहाँ से जाके आप लोग चेक कर सकते हैं कि वही वो किस तरीके की वीडियो मैंने बनाई थी। काफ़ी पहले बनाई थी वो मैंने, तो आज जो है उसको मैं फिर से बना रहा हूँ क्योंकि काफ़ी बंदों ने जो है ना उस वीडियो को पसंद किया था और काफ़ी ज़्यादा लोग जो है कमेंट भी कर रहे थे कि भाई किस तरीके से निकलेगा। तो वही मैं आप लोग को बता दूँगा। पर ये जो है ना आज जो है मैं सामान नहीं लाया हूँ अपने साथ कि भाई ये आप लोग को करके दिखाऊँ मैं, पर आप लोग को मैं बता दूंगा, जैसे जैसे मैं बताऊंगा आप लोग को वैसा वैसा करना है ताकि आप लोग को जो है कल को दिक्कत ना आए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग आप लोग गाड़ी को decorate करना ही चाहते हैं तो बिल्कुल मिनिमल सा करें आप लोग, मतलब हल्का फुल्का सा करें। बाकी आप लोग को अगर ओवर कर दोगे ना इसको decorate तो आप लोगों को ही दिक्कत इसमें आने वाली है, क्योंकि आपकी गाड़ी जो है ना बिल्कुल भी जब tape निकाल दोगे उसके बाद जो जगह जगह पे जो है ना उसके Spots रहेंगे, जो कि आज भी जो है आप लोग को यहाँ पे मैं दिखाता हूँ। इसके रेन वाइज़र में आप लोग यहाँ देख पा रहे होंगे कि ये जो दाग आप लोग को यहाँ दिखाई दे रहे हैं ना, ये देखिए यहाँ पर भी tape चिपका हुआ है, यहाँ भी, भी है, यहाँ पे भी है, और अभी जो है हल्के हल्के और जगह पे भी है। इसको जो है जैसे जैसे मैं वॉश करता रहूँगा ये वैसे वैसे निकलता जाएगा, तो इतनी ज़्यादा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ, पर जब आप इसको decorate करोगे, ये इसी गाड़ी के लिए नहीं है, सब गाड़ियों के लिए मैं बता रहा हूँ, बड़ी से बड़ी गाड़ियाँ और छोटी से छोटी गाड़ियाँ, सबके लिए दिक्कत सामने आती है। तो इसमें जो है ना सबसे बड़ा इसका ड्रॉबैक एक ही रहता है कि इसको जो है उसके बाद साफ़ करने में बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होती है, क्योंकि जगह जगह में जो है ना tape के निशान रह जाते हैं। तो यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं इसके ए पिलर में जो है ना आज तक भी वो tape के निशान यहाँ पर है जो कि नहीं निकले हुए हैं। तो ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। मैं चाहे तो इसको निकाल सकता था, उस वक्त मैंने वीडियो बनाया था कि किस तरीके से जो है ना इसके दाग निकलेंगे, तो वो आप लोग वीडियो चेक कर सकते हैं। तो अभी आप लोग को मैं इसका solution बताता हूँ कि इसको आपने किस तरीके से निकालना है।
तो ये बात तो आप लोग को मैंने बता दिया कि अगर आप लोग को डेकोरेशन करना है तो बिल्कुल कम करें, बिल्कुल हल्का फुल्का सा करें ताकि आप लोग को जो है ना उसके बाद साफ़ करने में भी ईजी रहे। तो आप लोगों को ज़्यादा ओवर राइट इसमें बिल्कुल भी नहीं करना है मतलब ओवर टेप आप लोग को बिल्कुल भी नहीं चिपकाना है इसमें, ताकि कोई भी दिक्कत आप लोग को आए और आपकी गाड़ी के जो है ना मतलब पेंट भी ख़राब हो सकता है जब आप उसको ऐसी किसी तरीके से रब करोगे। तो इसका जो है आप सॉल्यूशन बताता हूँ मैं आपको। जब भी आप इसमें टेप लगाते हो, कुछ भी लगाते हो तो आप लोग को निकालने के लिए क्या करना है, एक ब्रश लेना है आप लोग को, बिल्कुल सॉफ्ट वाला ब्रश लेना है, या फिर आप लोग कॉटन का कोई भी मतलब कोई भी कपड़ा ले सकते हैं जो कि पेंट को ख़राब ना करे। और आप लोग को जो है ना पेट्रोल लेना है उस पर तो पेट्रोल से जो है ना हल्का हल्का से जो है ना इसको रब करना है। आप लोग को पता है पेट्रोल कितना ज़्यादा मतलब ख़तरनाक चीज़ होती है, तो वो जो है आप लोग के पेंट को भी ख़राब कर सकता है। तो आप लोग को ध्यान में रखना है कि बिल्कुल थोड़ा सा हल्का सा बूंद आप लोग को लगाना है और जहाँ जहाँ पर टेप के निशान है ना वहाँ पर हल्के हल्के से आप लोग को यूँ यूँ ऐसा ऐसा करके जो है ना रब करना है और वो जो है आसानी से निकल जाएगा। ज़्यादा आप लोग को रब नहीं करना है, गाड़ी के पेंट का भी जो है ना काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ सकता है उस चीज़ से। तो आप लोग को जो है ना बॉडी के पेंट को सेफ़ रखने के लिए बिल्कुल हल्के तरीके से रब करना है उसको, ताकि वो अच्छे तरीके से निकले। और किसी किसी ने बोला था कि भाई वो मतलब टूथपेस्ट से भी निकल जाता है, अगर आप लोग चेक करना चाहते हैं तो टूथपेस्ट से भी आप लोग कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप लोग को पता है काफ़ी कुछ होता है, मतलब मैं सबसे ख़तरनाक जो चीज़ होती है ना वो पेट्रोल ही होता है। अगर आप लोग पेट्रोल नहीं तो डीज़ल भी आप लोग इसमें यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि डीज़ल इतना ज़्यादा पेंट को ख़राब नहीं करता है। तो ध्यान रखना है आप लोगों ने, आप लोगों को मैंने ये बता दिया कि किस तरीके से जो है आप लोगों को गाड़ी की केयर करनी है। अगर आप लोग गाड़ी को सजाते हैं या फिर कहीं शादी में ले जाने के लिए आप लोग गाड़ी को decorate कर रहे हो ना, तो आप लोग इस तरीके से जो है अपनी गाड़ी का ध्यान रख सकते हैं। बिल्कुल ज़्यादा आप लोग को नहीं करना है इसमें, क्योंकि आपकी गाड़ी तो एक दिन के लिए सुंदर लगेगी, उसके बाद जो है ना भाई पैसे खर्चे आप लोग को देने ही पड़ेंगे उन लोगों को, क्योंकि पता है आप लोग को काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगने वाला है। क्योंकि मुझे भी मतलब का मैक्सिमम जो है ना दो तीन घंटे से ज़्यादा लग गए थे इस गाड़ी में tape के दाग निकालने के लिए भाई। तो वॉशिंग वाले भी भाई अच्छे तरीके से साफ़ नहीं करते, ये खुद को ही करना पड़ेगा आप लोग को। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि भाई इस तरीके से हो तो गाड़ी को जो है कम decorate करें, और अगर कर ही रहे हैं तो पेट्रोल का यूज़ करें बिल्कुल हल्के तरीके से, ताकि आप लोग की गाड़ी का पेंट ख़राब ना हो। तो बस यही मैं आप लोग को बताना चाहता था। अभी जो सामान मैं नहीं लेके आया तो आप लोग को सिर्फ मैं बता ही सकता हूँ, क्योंकि मैंने वो वीडियो बनाई हुई है, आप लोग चेक कर सकते हैं, मेरे डिस्क्रिप्शन में भी जाके चेक कर सकते हैं और आई बटन में भी मैं दे दूंगा, तो वहाँ से भी आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं कि tape के दाग किस तरीके से निकालने हैं। तो आज भी जो है इस गाड़ी से tape के दाग नहीं निकले हैं, तो इस तरीके का जो है ना हरकतें आप लोगों ने बिल्कुल भी नहीं करना है, गाड़ी को कम सजानी है। तो कैसा लगा वीडियो मुझे ज़रूर बताना। आप लोग को आप लोग को प्रॉब्लम का solution मिल गया होगा, जो जो भी इस वीडियो को देखना चाह रहे थे, जिन जिनकी डिमांड थी, ये डिमांड पर वीडियो बन चुकी है। तो लाइक कर देना और चैनल पे नए हैं तो जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सिलेक्ट कर देना, ताकि जब भी मैं ऐसे मस्त मस्त वीडियो डालूं तो आप लोग को उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। तो फिर चलता हूं मैं, मिलूंगा ऐसी किसी इंटरेस्टिंग वीडियो पे। Till that time this is me signing off. जय हिंद।